Hello everyone, very good evening to all of you. चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास में हम लोग सेट नंबर फाइव डिस्कस करने वाले हैं। पहले नंबर पे क्वेश्चन है, लोकसभा सदस्यों का चयन कैसे किया जाता है? ए ऑप्शन पे है सीधे लोगों द्वारा निर्वाचित, बी ऑप्शन पे है आंशिक निर्वाचित एवं आंशिक नामांकित, एंड सी ऑप्शन पे है परोक्ष रूप से निर्वाचित, एंड डी ऑप्शन पे है नामांकित किया जाता है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सीधे लोगों द्वारा निर्वाचित किया जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सेकंड नंबर पे क्वेश्चन है, दिल्ली किस नदी के तट पर स्थित है? देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये इस तरह का क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, कौन सा शहर, कौन सी सिटी वो किस नदी के किनारे स्थित है। तो दिल्ली यहाँ पे आपका यमुना के किनारे स्थित है, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगर मैं गोमती की बात करूं तो गोमती के किनारे आपका लखनऊ स्थित है। अगर पूछा जाए लखनऊ किस शहर की स्थित, किस नदी के तट पर स्थित है, तो आप बी ऑप्शन लखनऊ कर, सॉरी गोमती लगा के आइएगा। और अगर पूछा जाएगा अयोध्या, बड़ा ही चर्चा का शहर है अयोध्या, जो इस टाइम बहुत ज्यादा चर्चा में है। अगर पूछा जाएगा कि अयोध्या किस नदी के तट पर स्थित है, तो आपका डी ऑप्शन करेक्ट होगा सरयू। लेकिन यहाँ पे पूछा जा रहा है कि दिल्ली किस नदी के तट पर स्थित है, तो स्टूडेंट्स यहाँ पे आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, यमुना नदी बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। आगे बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, थर्ड नंबर पे। थर्ड नंबर पे है सामाजिक वेबसाइट फेसबुक का निर्माण किसने किया? देखिए फेसबुक पे सभी होंगे, सभी लॉग इन करते हैं, फेसबुक चलाते हैं, यूज करते हैं, फेसबुक हो गया, इंस्टा हो गया, व्हाट्सएप हो गया, ये आपका सोशल मीडिया है जहां से हर एक स्टूडेंट्स, हर एक व्यक्ति जुड़ा हुआ है। यहां पे पूछा जा रहा है सामाजिक वेबसाइट फेसबुक का निर्माण किसने किया? ए ऑप्शन पे है Mark Zuckerberg, C B option पे है सुंदर पिचाई, जो आप सभी लोग जानते होंगे सुंदर पिचाई को, सी ऑप्शन पे है Graham Bell and D option पे है रतन टाटा। क्या रतन टाटा है? स्टूडेंट्स यहाँ पे आपका ए ऑप्शन मार्क जुकरबर्ग आपका बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, फोर्थ नंबर पे, मौर्य साम्राज्य को किसने स्थापित किया? हरिश्चंद्र, बिंदुसार, अशोक या चंद्रगुप्त मौर्य। देखिए मौर्य साम्राज्य की बात की जाएगी तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य साम्राज्य की क्या की थी? स्थापना की थी, स्थापना किया था, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, फिफ्थ नंबर पे संसार का सबसे बड़ा द्वीप। देखिए ग्रीनलैंड ए ऑप्शन पे, बी ऑप्शन पे जावा, सी ऑप्शन पे क्यूबा, डी ऑप्शन पे है मेडागास्कर। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे आपका ए ऑप्शन ग्रीनलैंड बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। आगे बढ़ते हैं, महाराष्ट्र राज्य की राजधानी है लखनऊ, इलाहाबाद, मुंबई या दिल्ली। देखिए महाराष्ट्र की राजधानी पूछा जा रहा है तो मुंबई आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, सी ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं सेवन नंबर पे, थार रेगिस्तान किस देश में स्थित है? भारत में, मिस्र में, नेपाल में या मंगोलिया में? थार रेगिस्तान आपका इंडिया में स्थित है, भारत आपका बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस शहर में भारतीय सैन्य अकादमी स्थित है? भारतीय सैन्य अकादमी स्थित है Dehradun, A option, B option पे है नागपुर, सी ऑप्शन पे है दिल्ली एंड डी ऑप्शन पे आपका पुणे। तो यहाँ पे आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, देहरादून बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सम्राट अशोक के पिता थे? चंद्रभान ए ऑप्शन पे, बी ऑप्शन पे है वीरभद्र, सी ऑप्शन पे है चंद्रगुप्त, डी ऑप्शन पे है बिंदुसार। तो यहाँ पे आपका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, बिंदुसार आपका करेक्ट ऑप्शन है, क्योंकि ये सम्राट अशोक के क्या थे? पिताश्री थे, फादर थे। आगे बढ़ते भारत की सबसे बड़ी पेट्रोलियम रिफाइनरी कहाँ स्थित है? जामनगर, मुंबई, डिगबोई या विशाखापट्टनम? भारत की पूछा जा रहा है, इंडिया की सबसे बड़ी पेट्रोलियम रिफाइनरी कहाँ पे स्थित है? स्टूडेंट्स यहाँ पे आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, जामनगर बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। इलेवन नंबर पे है, सरदार सरोवर योजना किस नदी के, किस नदी पर स्थित है? सरदार सरोवर योजना नर्मदा, गोदावरी, गंगा या कोसी? तो यहाँ पे आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, नर्मदा आपका बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। ट्वेल्व नंबर पे आते हैं, निम्नलिखित में से कौन भारत के लौह पुरुष के नाम से जाने जाते हैं? इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लाल बहादुर शास्त्री ए ऑप्शन पे दिया गया, बी ऑप्शन पे महात्मा गांधी, सी ऑप्शन पे मोतीलाल नेहरू, डी ऑप्शन पे सरदार पटेल। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे आपका लौह पुरुष की बात की जा रही है तो डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, सरदार पटेल आपका करेक्ट ऑप्शन है। थर्टीन नंबर में इंडिया गेट किस शहर में स्थित है? आगरा, दिल्ली, मुंबई या जयपुर? इंडिया गेट किस शहर में स्थित है? तो बिल्कुल आपका यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, दिल्ली आपका करेक्ट ऑप्शन। निम्नलिखित में से किस शहर को हजारों झीलों का देश भी कहा जाता है? न्यूजीलैंड ए ऑप्शन पे, बी ऑप्शन पे आयरलैंड, सी ऑप्शन पे आइसलैंड, डी ऑप्शन पे फिनलैंड। निम्न में से किस देश को हजारों झीलों का देश भी कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई, यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, फिनलैंड, फिनलैंड याद रखिएगा। फिफ्टीन नंबर पे आते हैं, निम्न में से कौन सी पर्वत चोटी संसार की दूसरी सर्वोच्च पर्वत चोटी है? कंचनजंगा, नंदा देवी, केटू या गंगा पर्वत? तो यहाँ पे आपका केटू आपका बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। पर्वत चोटी संसार की दूसरी सर्वोच्च पर्वत चोटी है। आगे बढ़ते हैं, भारतीय संसद के ऊपरी सदन के रूप में भी जाना जाता है लोकसभा को, विधान परिषद को या राज्यसभा को? सी ऑप्शन यहाँ पे दिया गया, देख लीजिए। डी ऑप्शन पे है विधानसभा, सी ऑप्शन पे राज्यसभा, डी ऑप्शन पे आपका विधानसभा। तो यहाँ पे आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, राज्यसभा बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा, भारतीय संसद के ऊपरी सदन के रूप में भी जाना जाता है राज्यसभा को। सेवनटीन नंबर पे है, निम्नलिखित में से किसे लेडी विथ the lamp के रूप में भी जाना जाता है? Annie Besant, Sarojini Naidu, Florence Nightingale, D option पे इंदिरा गांधी। क्या इंदिरा गांधी? तो आपका यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, फ्लोरेंस नाइटिंगेल आपका बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अंतरराष्ट्रीय अहिंसा दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तेईस मार्च, तीस जनवरी, दो अक्टूबर या दस दिसंबर को? तो बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन आपका है सी ऑप्शन, दो अक्टूबर को अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है, गांधी जयंती के रूप में, ठीक है ना। नाइनटीन नंबर पे ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? राजा राम मोहन राय, स्वामी विवेकानंद, दयानंद सरस्वती, ज्योतिबा फूले। तो यहाँ पे आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, राजा राम मोहन राय ब्रह्म समाज के संस्थापक थे।
फतेहपुर सीकरी किस शासक द्वारा बनाई गई थी? फतेहपुर सीकरी किस शासक द्वारा बनाई गई थी? ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, अकबर के द्वारा बनाई गई थी। आगे बढ़ते हैं, भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करता है, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश करता है, प्रधानमंत्री करता है या राष्ट्रपति करता है? तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, राष्ट्रपति करता है भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति। 22 नंबर पे है, निम्नलिखित में से किसे अक्सर ब्लैक पर्ल कहा जाता है? पेले ए ऑप्शन पे है, बी ऑप्शन पे है वीनस विलियम्स, सी ऑप्शन पे है माराडोना, डी ऑप्शन पे है सेरेना विलियम्स। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे आपका ए ऑप्शन पेले बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। 23 नंबर पे निम्नलिखित में से लोकसभा के चुनाव कौन करवाता है? चुनाव आयोग, संघ लोक आयोग, संसद या परिसीमन आयोग। तो यहाँ पे आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए ऑप्शन, चुनाव आयोग जो होता है भारत में हर एक चुनाव को कराता है, आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो गया। निम्नलिखित में से कौन सी नदी अमरकंटक से निकलती है? बेतवा, नर्मदा, महानदी या गोदावरी। निम्नलिखित में से कौन सी नदी अमरकंटक से निकलती है? तो यहाँ पे आपका नर्मदा बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है, बी ऑप्शन। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? स्विट्जरलैंड इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, न्यूयॉर्क, जिनेवा या पेरिस। तो यहाँ पे आपका न्यूयॉर्क करेक्ट हो जाएगा, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। भारतीय मुद्रा नोट किस स्थान पर छापे जाते हैं? नागपुर, मुंबई, दिल्ली या नासिक। भारत में नोटों की छपाई कहाँ की जाती है, ये पूछा जा रहा है। जो भारतीय मुद्रा है ना, उसको किस स्थान पर छापा जाता है? भाई नासिक में। क्या नासिक में छापा जाता है? आपको लगता होगा कि दिल्ली में, लेकिन आपका करेक्ट ऑप्शन डी है नासिक। गेटवे ऑफ इंडिया स्थित है कोलकाता, दिल्ली, मुंबई या नासिक। गेटवे ऑफ इंडिया आपका करेक्ट ऑप्शन बी सी हो जाएगा, मुंबई बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पानीपत का तीसरा युद्ध किस वर्ष में हुआ था? देखिए पानीपत का तीसरा युद्ध पूछा जा रहा है सिक्सटी वन, सत्रह सौ इकसठ में हुआ था। सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट था ये भी क्वेश्चन। निम्नलिखित में से किसे विश्व की छत के रूप में जाना जाता है? पमीर पर्वत, एवरेस्ट पर्वत, शिवालिक पर्वत श्रृंखला या डी ऑप्शन पे है अल्पास। तो आपका करेक्ट ऑप्शन ए है, पामीर पर्वत को विश्व की छत के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 31 नंबर पे, मानव शरीर में रक्त की मात्रा है। मानव शरीर में, आपके शरीर में रक्त की मात्रा सात परसेंट होती है। कितनी? सेवन परसेंट होती है। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। वायुमंडल में बादल के कारण तैरते हैं। वायुमंडल में बादल किस कारण से तैरते हैं? ऐसा होना चाहिए था। वायुमंडल में जो बादल होते हैं वो किसके कारण से तैरते हैं? कम तापमान के कारण से, निम्न सायनता के कारण से, कम दबाव के कारण से या कम घनत्व के कारण से। स्टूडेंट्स आपका डी ऑप्शन करेक्ट है, कम घनत्व के कारण से। 33 नंबर पे है, निम्नलिखित में से कौन एक गैर चुंबकीय पदार्थ है? लोहा गैर चुंबकीय पदार्थ है क्या? ए ऑप्शन पे है, बी ऑप्शन पे निकिल, सी ऑप्शन पे है कोबाल्ट, डी ऑप्शन पे है आपका टिन। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डी ऑप्शन, टिन आपका एक गैर चुंबकीय पदार्थ है। 34 नंबर में जीवन की मूल इकाई है अंग, ऑर्गेनल, ऊतक या सेल। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे सेल आपका करेक्ट है। जीवन की जो मूल इकाई है वो क्या है? सेल है। 35 नंबर में लोहे को जंग लगने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? लोहे की जो जंग लग, लग, लगने वाली प्रक्रिया है उस चीज को क्या कहते हैं? डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, संक्षारण कहते हैं। याद रखिएगा डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। 36 नंबर पे एक अश्वशक्ति वाट होता है 746 वाट के बराबर होता है। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मानव शरीर में श्वसन प्रणाली का मुख्य अंग क्या है? तो यहाँ पे आपका फेफड़ा, ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। प्रकाश संश्लेषण कहाँ होता है? प्रकाश संश्लेषण सभी को पता है पौधों में होता है, तो पौधों के जड़ों में होता है, ए ऑप्शन पे है। पौधे के हरे हिस्से में होता है, बी ऑप्शन पे है। सी ऑप्शन पे पौधों के तनों में, और डी ऑप्शन पे पौधों के सभी भागों में होता है। तो यहाँ पे आपको बताना है कहाँ पर होता है, तो पौधों के हरे हिस्से में होता है, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। एलपीजी एक हाइड्रोकार्बन है जिसमें मुख्य रूप से शामिल है। LPG cylinder, liquid petroleum gas, एक हाइड्रोकार्बन है, एक हाइड्रोकार्बन है जिसमें मुख्य रूप से शामिल है इथेन और प्रोपेन, ए ऑप्शन पे, बी ऑप्शन पे मीथेन और ब्यूटेन, सी ऑप्शन पे इथेन और ब्यूटेन, डी ऑप्शन पे प्रोपेन और ब्यूटेन। तो आपको बताना है करेक्ट ऑप्शन कौन सा है। बिल्कुल यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, प्रोपेन और ब्यूटेन एलपीजी में शामिल होते हैं। कौन सा स्थान गौतम बुद्ध से संबंधित नहीं है? देखिए सारनाथ, यहाँ पे इन्होंने उपदेश दिया था, बोध गया जहाँ पे इनका जन्म हुआ था, जहाँ पे इन्होंने क्या की थी, शिक्षा की प्राप्ति की थी बोध गया में, ठीक है ना। और कुशीनगर जहाँ पे इनका टेंपल है, मंदिर बना हुआ है। पावापुरी, ये आपका करेक्ट ऑप्शन नहीं है, ये आपका गलत ऑप्शन है, यानी कि डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। पावापुरी आपका करेक्ट ऑप्शन है क्योंकि ये स्थान आपका महात्मा बुद्ध से संबंधित नहीं है। आगे बढ़ते हैं, आवृत की माप है, आवृत की माप है, आवृत का मात्रा क्या होता है? मीटर होता है, सेकंड होता है, हर्ट्स होता है या न्यूटन मीटर होता है। तो यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है हर्ट्स। आवृत का मात्रा क्या होता है? हर्ट्स होता है, बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। आगे बढ़ते हैं, thirty twenty four sorry forty two number में, पाचन के बाद प्रोटीन में बदल जाता है, शर्करा, सुक्रोज, मोटी या अमीनो एसिड। तो अमीनो एसिड यहाँ पे आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। पाचन के बाद ये प्रोटीन में बदल जाता है क्या? Amino acid. मछली डैश डैश के गल, के माध्यम से सांस लेती है, तो मछली किसके सहायता से सांस लेती है? फेफड़ा, गलफड़ा, आंख या त्वचा। तो गलफड़ों के सहायता से मछली क्या करती है? सांस लेती है, तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। पागल कुत्ते के काटने से होने वाली बीमारियों को कहा जाता है डेंगू, मलेरिया, हैजा या रेबीज। देखिए कुत्ते को काटने से कौन सी बीमारी होती है? रेबीज होता है, आपका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मानव रक्त का लाल रक्त के कारण, लाल रंग के कारण होता है। मानव जो, मानव का जो रक्त होता है ना, वो लाल रंग किसके कारण से होता है?
हेमोग्लोबिन के कारण होता है। डी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। झूलन गोस्वामी किस खेल से संबंधित है? इस तरह का भी क्वेश्चन बहुत ही पूछा जाता है आपके एग्जाम में। झूलन गोस्वामी किस खेल से संबंधित है? तो झूलन गोस्वामी आपका क्रिकेट, क्रिकेट से संबंधित है, याद रखिएगा। कौन भारतीय दुनिया के तीसरे सबसे अमीर शख्स बन गए हैं? कौन भारतीय दुनिया के सबसे अमीर शख्स बन गए हैं? तो गौतम अडानी आपका करेक्ट ऑप्शन है ए। कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में किस खिलाड़ी ने भारत को पहला पदक दिलाया? जो अभी कॉमनवेल्थ गेम्स हुआ था 2022 में, उसमें किस खिलाड़ी ने भारत को सबसे पहला पदक दिलाया था, यह आपसे पूछा जा रहा है। तो ए ऑप्शन पे है साकेत सरगर, सरगर, ये आपका बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है, ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। 49 नंबर पे है, रूस ने किस वर्ष के बाद अंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र छोड़ने का फैसला किया है? तो 2024 के बाद रूस ने कहा है कि हम अंतरराष्ट्रीय स्पेस को क्या कर देंगे, केंद्र को छोड़ देंगे 2024 तक। इंग्लैंड, इंग्लैंड के लीसे, लीसेटार क्रिकेटर क्रिकेट ग्राउंड का नाम बदलकर किस भारतीय क्रिकेटर के नाम पर रखा गया है? कपिल देव, सुनील गावस्कर, सचिन तेंदुलकर या सौरभ गांगुली? तो किसके नाम पर रखा गया? सुनील गावस्कर के नाम पर रखा गया। बी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। मेंडलीफ की आवर्त सारणी किस पर आधारित है? परमाणु चक्र पर, परमाणु क्रमांक पर, परमाणु आयतन पर या परमाणु भार पर? इंपॉर्टेंट है और डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। मेंडलीफ की आवर्त सारणी आपका परमाणु भार पर आधारित है। 52 नंबर पे कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में सबसे अधिक मेडल किसने, किस देश ने जीता है? देखिए इंपॉर्टेंट है, सबसे अधिक मेडल किसने जीता है? तो ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। ये ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। बढ़े चलो अभियान भारत सरकार के किस मंत्रालय ने शुरू किया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेट 2022 में पूछा गया। क्या पेट के एग्जाम में 2022 में ये क्वेश्चन पूछा गया, बढ़े चलो अभियान भारत सरकार के किस मंत्रालय ने शुरू किया? तो संस्कृत मंत्रालय आपका सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। दुनिया का सबसे बड़ा तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो आंसर है आपका मध्य प्रदेश में ही किया जाएगा। दुनिया का जो सबसे बड़ा तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र है वो मध्य प्रदेश में स्थापित किया जाएगा। भारत ने चीतों को लाने के लिए किस देश के साथ समझौता किया था? भाई बताइए किस देश के साथ? बहुत ही चर्चा में रहा था नामीबिया के साथ। यहाँ पे सी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, राइट, बिल्कुल सही ऑप्शन है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। साल 2026 में तेईसवें राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी किसे सौंपी गई है? साल 2026 में तेईसवें राष्ट्र राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी किसे सौंपी गई है? इंडिया, भारत अपना, दूसरे नंबर पे इंग्लैंड, तीसरे नंबर पे न्यूजीलैंड, चौथे नंबर पे है आपका ऑस्ट्रेलिया। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डी, ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया में यह राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी होनी है। ऑस्ट्रेलिया के किस शहर में? विक्टोरिया शहर में ये आपकी होनी है। ओके, तो 56 क्वेश्चन आपके सीट में भी होंगे। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट सीट में। Okay, thank you, bye bye.